दोस्तों, भारत देश में वैसे तो कई बिजनेसमैन हैं, लेकिन MUKESH AMBANI का नाम इस लिस्ट में सबसे टॉप पर आता है। इसके अलावा RATAN TATA भी लिस्ट में किसी से पीछे नहीं है, या फिर यूं कह लीजिए कि दोनों ही काफ़ी बड़े लेवल के उद्योगपति हैं और एक दूसरे को हर मामले में कड़ी टक्कर देते आए हैं। परंतु अधिकतर लोगों के दिमाग में एक सवाल उठता है कि आखिर MUKESH AMBANI और RATAN TATA में से कौन सबसे ज़्यादा धनी है, अर्थात किसके पास सबसे अधिक जायदाद है। ओवरऑल देखा जाए तो दोनों एक दूसरे से काफ़ी अलग हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको MUKESH AMBANI और RATAN TATA की प्रॉपर्टी और नेटवर्थ के बारे में बता रहे हैं। तो आइए जानते हैं आखिर कौन कितने पानी में है। इसी के साथ अगर हम इसी बीच बात करें नीता अम्बानी की, तो MUKESH AMBANI ने अपनी वाइफ को एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन बार प्राइवेट जेट गिफ्ट किए हैं। पर प्राइवेट जेट, लग्जरी कार्स और एंटीलिया के मालिक MUKESH AMBANI के पास सिर्फ छह कंपनियां हैं। वहीं पर अगर RATAN TATA की बात करें तो I T T U से बंगले में रहने वाले RATAN TATA के पास एक सौ पैंतीस कंपनियां हैं। अब आप ही बताइए, छह वर्सेस एक सौ पैंतीस, किसकी जेब होगी भारी? दोस्तों, अगर RATAN TATA अपनी पूरी दौलत अपने हाथों में लें तो वो भी एशिया के क्या इस दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में अपनी गिनती करवा सकते हैं, लेकिन वो ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं? तो चलिए सवालों का जवाब जानने के लिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो और दोनों बिजनेसमैन के पैसे और शो ऑफ से भरे सफर को जानते हैं। MUKESH AMBANI vs RATAN TATA, किसका शो ऑफ है ज्यादा? तो नंबर वन पर बात करते हैं दोनों की कंपनियों की शुरुआत से। टाटा कंपनी की शुरुआत हुई इक्कीस हजार रुपए से, जो कि टेक्सटाइल कंपनी से शुरू हुई थी, जिसकी नेटवर्थ आज पाँच लाख करोड़ हो गई है। लेकिन इक्कीस हजार से पाँच लाख करोड़ तक का ये सफर आसान नहीं था, क्योंकि अठारह सौ उनतालीस में जमशेदजी टाटा का स्ट्रगल चौदह साल की उम्र से ही शुरू हो गया था, जब उनकी ग्रेजुएशन खत्म हुई थी और पूरे परिवार की जिम्मेदारियां उन पर आ गई थी, जिन्हें पूरा करने के लिए उन्होंने इक्कीस हजार जोड़कर टेक्सटाइल ट्रेडिंग का काम शुरू किया था। फिर जैसे ही धंधे में पांव जमने लगे तो जमशेदजी ने नागपुर में एक पहले टेक्सटाइल मिल शुरू की, जहां उन पर लक्ष्मी जी की कुछ ऐसी कृपा हुई कि उसे धंधे में प्रॉफिट को देखकर उनके मन में तीन बड़े प्रोजेक्ट शुरू करने की बात आई, जिससे ना सिर्फ उनको बल्कि उनके पूरे देशवासियों को फायदा मिले। हालांकि वो अपने इस सपने को पूरा होते नहीं देख पाए, लेकिन उनके नक्शे कदम पर चलते हुए उनके बेटे ने, जिनका नाम दोराबजी टाटा था, आयरन स्टील कंपनी और हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक पावर इस्टेब्लिश की, उनका सपना पूरा किया और साथ ही इंडिया में शुरू किया पहला इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। लेकिन दोस्तों, इसे वक्त का सितम कह लो या उम्र का पड़ाव, जल्द ही उनका भी देहांत हो गया, जिसके बाद उन्नीस सौ अड़तीस में tata group की जिम्मेवारी रतन भाई टाटा ने ले ली और पुरानी चौदह कंपनियों के चलते उन्होंने tata group कंपनी का आंकड़ा पचानवे तक पहुंचा दिया। इतना ही नहीं दोस्तों, इसके साथ ही जे आर डी टाटा ने इंडिया की पहली एयरलाइन टाटा एयरलाइंस की भी शुरुआत की, जिसके बाद उसे गवर्नमेंट ने अपने अधीन लेते हुए उसका नाम एयर इंडिया रख दिया। पर इन सब के बाद तीन पीढ़ियों का नाम और काम आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी मिली रतन नवल टाटा जी को, जिन्होंने इसे बखूबी निभाते हुए टाटा इंडस्ट्रीज़ का नाम आज ग्लोबल में ऐसा फेमस कर दिया है कि बच्चा बच्चा टाटा के बारे में जानता है और टाटा के साथ काम करना चाहता है। तभी तो आज कंपनी का नेटवर्थ पाँच लाख करोड़ तक पहुंच गया है। अब बात करते हैं उस इंसान की जिसकी एक गाड़ी की कीमत में एक नॉर्मल इंसान अपना बंगला बना लेता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने छः फ्लोर की जितनी बड़ी अपनी पार्किंग अपने घर में बनाई है ना, उतनी ही बड़ी बिल्डिंग में मुंबई के आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है। जी हाँ, आपने सही अनुमान लगाया, हम बात कर रहे हैं अंबानी की, जिसके हाथ में कोई सोने का कटोरा नहीं था। और हमारे पापा की तरह ही उनके पापा धीरू भाई अंबानी ने भी कड़ी मेहनत करके अपनी सैलरी से सिल्वर पॉइंट जमा कर करके अपना बिजनेस शुरू किया था। पैसा जमा होने के बाद धीरू भाई अंबानी विदेश की नौकरी छोड़कर मुंबई आ गए और एक चौल में रहने लगे। और बड़ी कड़ी मेहनत और संघर्ष के बाद उन्होंने रिलायंस कमर्शियल कॉरपोरेशन की शुरुआत की। ये कंपनी मसालों में ट्रेड करती थी। जब मसाले के धंधे में वो बिल्कुल सेट हो गए तो उन्होंने विमल नाम से कपड़ों का बिजनेस शुरू कर दिया। लेकिन विमल लोगों को लुभाने में फेल हो गया और कस्टमर का रिस्पॉन्स उसे अच्छा नहीं मिला, जिसके बाद उसके स्टॉक में लोगों से इन्वेस्ट करवाने और उनके स्टॉक को बेचने का काम धीरू भाई अंबानी ने शुरू किया। लेकिन ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी कि जिस टाइम में लोग इन्वेस्ट करना नहीं जानते थे, उस टाइम में धीरू भाई अंबानी ने विमल के आईपीओ में लोगों से इन्वेस्ट करवाया और ऐसी इन्वेस्टमेंट करवाई कि जिसका फायदा कंपनी और इन्वेस्टर्स दोनों को भरपूर हुआ। और कुछ ही सालों में सत्तर करोड़ के रेवेन्यू वाले रिलायंस का रेवेन्यू दो हज़ार दो में पचहत्तर हज़ार करोड़ हो गया। लेकिन इस रेवेन्यू और बिजनेस में सक्सेस के चलते रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम फॉर्चून पाँच सौ में शामिल हो गया। लेकिन शायद धीरू भाई अंबानी के हिस्से में इतनी ही सक्सेस थी, इसीलिए तो इस साल उनकी तबीयत खराब होने की वजह से उनकी डेथ हो गई। उनकी मौत के बाद उनके पूरे बिजनेस को उनके दोनों बेटे मुकेश और अनिल अंबानी के बीच डिवाइड कर दिया गया। पर दोनों भाइयों के बिजनेस का तरीका काफ़ी अलग था, इसीलिए जहां एक भाई कोर्ट में गवाही दे रहा था कि उसकी नेटवर्थ ज़ीरो हो गई है, वहीं MUKESH AMBANI की नेटवर्थ सात हज़ार नौ सौ तीस करोड़ डॉलर हो गई थी। चलिए अब बात करते हैं इन दोनों के प्रेजेंट की, यानी कि इन दोनों के आज के पैसे की, क्योंकि लड़ाई तो सारी पैसे की ही है ना। क्या आप जानते हैं कि अट्ठासी मिलियन की नेटवर्थ वाले MUKESH AMBANI Reliance retail, Reliance petroleum और रिलायंस जियो जैसी कंपनियों के मालिक हैं। वहीं पर एक सौ पैंतीस कंपनी की सब्सिडीज होते हुए भी टाटा इंडस्ट्री की नेटवर्क हमेशा अंबानी से कम रहती है। पर आखिर ऐसा क्यों है, आइए जानते हैं। ये तो हम सभी जानते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज अभी लिमिटेड सेक्टर में ही काम करती है, लेकिन वहीं पर tata group ऑलमोस्ट हर फील्ड में काम कर रहा है, जैसे स्टील, केमिकल, आईटी, ऑटोमोबाइल्स वगैरह। एक सौ पैंतीस से ज़्यादा कंपनी की सब्सिडी होने के बाद भी tata group की नेटवर्थ अंबानी से कम कैसे है?
आप ये जानना ज़रूर चाहोगे। तो दोस्तों चलिए आपकी जिज्ञासा ख़त्म करते हुए आज हम आपको ये बात बता देते हैं। तो दोस्तों MUKESH AMBANI का नेटवर्थ इसीलिए ज़्यादा है क्योंकि रिलायंस कंपनी में 48% से ज़्यादा शेयर के वो मालिक हैं और जब शेयर ही लगभग आधे से ज़्यादा उनके नाम हैं तो जाहिर सी बात है कंपनी को जितना फ़ायदा आदमी की उतनी ज़्यादा वैल्यू बढ़ेगी। इसीलिए तो सितंबर 2020 में अंबानी का नेटवर्थ अट्ठासी बिलियन डॉलर हो गया था। वहीं पर हम बात करें RATAN TATA जी की, तो RATAN TATA की tata group में 1% से भी कम के शेयर के मालिक हैं क्योंकि उनके ग्रुप का 66% शेयर उनकी कंपनी अलग-अलग ट्रस्ट जैसे sir RATAN TATA, sir Dorabji Tata trust या टाटा एजुकेशन ट्रस्ट, इन सब ट्रस्ट पर डोनेट करती है जो कि इंडिया के एजुकेशन, हेल्थ, लिविंग, अच्छा जनरेशन और आर्ट कल्चर जैसे अलग-अलग सेक्टर पर काम कर रहे हैं। मतलब कि बंदे को 135 प्लस कंपनियां मिली थी अपने नाम करने के लिए, लेकिन फैमिली वैल्यूज़ को आगे बढ़ाते हुए वो कंपनी का 2/3 से भी ज़्यादा हिस्सा देशवासियों को दान कर रहे हैं। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? इसका मतलब ये है कि अगर वो सिर्फ चैरिटी वाले RATAN TATA जी अपने नाम कर लें तो आज वो शायद इंडिया के ही नहीं बल्कि पूरे एशिया के सबसे अमीर आदमी हो जाएं। लेकिन कहते हैं ना, जैसे खर्चे वैसे चर्चे। घर, गाड़ी, पैसा, इन दोनों के पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी क्यों हम देखते हैं कि एक के चर्चे तो दूसरे के कम होते हैं? क्योंकि बस पैसा बोलता है, लेकिन जिसको दिखावा करना आता है उसका पैसा कुछ ज़्यादा ही बोलता है। तभी तो अंबानी ने जब अपनी बेटी की शादी में 110 करोड़ का खर्च किया तो चर्चे बड़े ज़ोरों शोरों से सुनाई दिए थे। और जैसा कि मैंने आपको इंट्रो में ही बताया था कि MUKESH AMBANI ने अपनी वाइफ नीता अम्बानी को एक नहीं बल्कि 3 बार 1000 स्क्वायर फीट का प्राइवेट जेट गिफ्ट किया है, जिसकी कीमत करोड़ों में होती है। लेकिन चौंके मत, अभी उनके खर्चे ख़त्म नहीं हुए। उनके पास एक यार्ड भी है जिसकी स्पेशली सोलर ग्लास छत बनाई गई है और जिसकी अप्रॉक्स कीमत 700 करोड़ है। अब पति जब इतने खर्चे कर रहा है तो बीवी क्यों पीछे रहे? इसीलिए नीता अम्बानी को हमेशा नए डिज़ाइनर कपड़े, ब्रांडेड वॉचेज और महंगे बैग्स के साथ देखा जाता है। वहीं अगर RATAN TATA जी के खर्चों की बात करें तो उनकी आइडियोलॉजी हमेशा सिंपल लिविंग ही रही है और उन्होंने अपने पैसे को हमेशा स्टार्टअप में इन्वेस्ट किया है ताकि उनके कंट्री और उनके कंट्री के लोग दोनों ही आगे बढ़ सकें। इसके अलावा उनकी टाटा हेल्थ केयर खुद को एक्सपेंड करते हुए इंडिया की 25 स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में फैल गई है। tata group अब अपनी कंपनी की तरह सोशल वर्क फील्ड में भी पैर फंसाने लगा है। tata group लोगों के लिए बिना किसी पब्लिसिटी के काम कर रहा है। अब ये तो साफ है कि वैल्यूज़ किसके इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि एक बिजनेसमैन अगर गुलाब भी खरीद लेता है तो उसकी हवा उड़ने लगती है, मतलब कि उसकी न्यूज़ बनने लगती है। और दूसरा बिजनेसमैन है जो कि बिल्कुल चुपचाप अपना सोशल वर्क किए जा रहा है। अब आप ही बताइए, दोनों बिजनेसमैन एक जैसी मेहनत करके अपनी कंपनी को आगे पहुंचा दिया है, लेकिन एक इंसान चुपचाप दुनिया की नज़रों से बचकर अपना काम किए जा रहा है और दूसरे छोटे-छोटे खर्चे करके लाइमलाइट में आ जाता है। ऐसे में अपने खर्चे की चर्चा करवानी ज़रूरी है। आपको क्या लगता है कमेंट्स में ज़रूर बताना। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.